हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लासेज में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि मेरे पास arithmetic progression चैप्टर की सीरीज चल रही है, तो आज मैं उसी सीरीज का सेवेंथ पोर्शन डिस्कस करूंगा। मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें मैंने first, second, third, fourth, fifth और सिक्स्थ डिस्कस कर चुका हूं। आज हम क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सेवन डिस्कस करेंगे, ठीक है, ये वाला। तो इसमें बोला गया है कि जो ए एट की वैल्यू, ए की वैल्यू कितनी है, तो ए की वैल्यू एट है। ए क्या है यहाँ पर, फर्स्ट टर्म है। और जो nth टर्म है उसकी वैल्यू कितनी है, सिक्सटी टू है। और जो Sn है, सम ऑफ nth टर्म, वो कितना है, टू हंड्रेड टेन है। तो करना क्या है इसमें, फाइंड करना है एन की वैल्यू क्या होगी, एन मतलब नंबर ऑफ टर्म, ठीक है। और डी की वैल्यू कितनी होगी ये फाइंड करना है। डी क्या है, कॉमन डिफरेंस। तो चलिए फाइंड करते हैं यहाँ पे। जब जैसा कि हम लोग क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, ये जो क्वेश्चन है ये है हमारा क्लास टेंथ के मैथ से, ठीक, cbsc बोर्ड, जहाँ पर हम arithmetic progression एपी से ये क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। ये क्वेश्चन आपको पेज नंबर हंड्रेड एंड ट्वेल्व पे मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर जैसा कि हमसे क्वेश्चन में दिया गया है कि ए की वैल्यू कितनी है, ए क्या है हमारा फर्स्ट टर्म, ए एन की वैल्यू कितनी है, ए एन क्या है हमारा nth टर्म, Sn की वैल्यू कितनी है, Sn क्या है हमारा सम ऑफ nth टर्म। तो यहाँ पर दिया गया है आपको ए की वैल्यू एट, ए एन की वैल्यू सिक्सटी टू, Sn की वैल्यू टू हंड्रेड टेन। फाइंड करना है एन एंड डी। तो सबसे पहले हम यहाँ पर Sn का फार्मूला इस्तेमाल करेंगे। तो स्टूडेंट आप लोगों को पता होगा कि बहुत सारे फार्मूले होते हैं सम के, जो मैंने अपने चैनल पे बता रखे हैं। जिन स्टूडेंट ने वीडियो नहीं देखा है वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जा करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर फार्मूला होता है, एक तो फार्मूला होता है Sn का n by two, two into A plus n minus one into d, और एक दूसरा होता है यहाँ पर Sn is equal to n by two, two into A plus, sorry N by two A plus A N. अब सर यहाँ पर हम ये वाला फार्मूला कब इस्तेमाल करते हैं, देखो ये फार्मूला आपको तब इस्तेमाल करना है जब आपको ए एन फाइंड करना हो, ठीक, सॉरी जब आपको ए एन दिया हो तब आप ये फार्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पर हम इस फार्मूले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमें ये इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमें ए एन की वैल्यू डायरेक्ट यहाँ पे दिया हुआ है। कितना दिया हुआ है ए एन की वैल्यू, ए एन की वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है सिक्सटी टू, वो हम यहाँ पे पुट करेंगे। तो चलिए हम इसी फार्मूले से इस्तेमाल करेंगे, इस ऊपर वाले फार्मूले से इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो ये फार्मूला फिर से देख लीजिए आप लोग, फार्मूला क्या होता है। चलिए सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। Solution by using sum of AP, sum of AP का फार्मूला क्या होता है? Sn is equal to n by two under bracket a plus a n. Okay, अब Sn की वैल्यू हमें पता है कितना, 210। N की वैल्यू हमें पता नहीं है तो कोई ज़रूरत भी नहीं है, इसको हमें फाइंड करना है। A की वैल्यू कितनी है 8 और a n की वैल्यू कितनी है 62, ये हमें दिया गया है, ठीक है। अब जब हम 62 में 8 को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, 70 आएगा। और इस 2 डिवीजन में है, उधर जाके कैसे हो जाएगा, तो उधर जाके इंटू में हो जाएगा। तो 210 multiply by 2 is equal to n into 70। How much, n into 70। So finally जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टू जीरो जा जीरो, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, और इधर क्या आ जाएगा सेवेंटी एन। तो अगर हमें एन की वैल्यू फाइंड करनी है तो ये सेवेंटी एन के साथ इंटू में है, उधर जाएगा तो डिवीजन में हो जाएगा, मतलब seven twenty divide by sorry sorry seven four twenty divide by seventy, और यहाँ पर हो जाएगा एन। अब देखिए ये ज़ीरो से इस ज़ीरो को हम कैंसिल आउट कर सकते हैं, सेवन का टेबल आता है, सेवन वन जा सेवन, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू। तो फाइनली जो एन की वैल्यू यहाँ से आती है वो कितनी आती है, फाइनली जो एन की वैल्यू यहाँ से आती है वो आती है 6, ठीक है। नंबर ऑफ टर्म कितना होगा स्टूडेंट, 6। तो n is equal to 6, n क्या है, नंबर ऑफ टर्म है। नाउ हमें डी फाइंड करना है, तो डी फाइंड करने के लिए अब हम चाहे एन का इस्तेमाल, Sn का फार्मूला इस्तेमाल करें और चाहे हम ए एन ए पी का फार्मूला इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर हम ए एन का फार्मूला इस्तेमाल करेंगे, मतलब ए पी का फार्मूला इस्तेमाल करेंगे by using A P. So A N is equal to होता है a plus n minus one into d. अब ए एन की वैल्यू में दिया गया है कितना, 62, वो यहाँ पर पुट कर देंगे, और ए की वैल्यू कितना दिया गया है 8, प्लस एन की वैल्यू कितना दिया गया है 6 इंटू डी की वैल्यू हमें फाइंड करना है। तो यहाँ पर इस 8 को जब इधर भेजेंगे तो ये हो जाएगा 62 minus eight is equal to six minus one होगा आपके पास फाइव डी। तो जब हम 62 में 8 को माइनस करेंगे तो देखिए 2 में से 8 जाएगा नहीं, एक कैरी ले लेगा तो कितना हो जाएगा 12। 12 माइनस 8 करेंगे तो कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा। और एक इसने कैरी दे दिया तो 6 के बजाय कितना बचेगा, 5। 54 is equal to five d. Five d के साथ कैसे है इंटू में, तो उधर जाके कैसे हो जाएगा डिवीजन में। तो 54 अपान फाइव, डी का आंसर कितना हो जाएगा स्टूडेंट, 54 अपान फाइव। सो रहे थे, जाग जाओ, एग्जाम नज़दीक आने वाला है। तो फाइनली यहाँ पर आंसर क्या होगा, तो फाइनली हम यहाँ पे आंसर लिखेंगे, um, therefore first term, सॉरी यहाँ पे हमें फर्स्ट टर्म नहीं फाइंड करना था, यहाँ पे हमें कॉमन डिफरेंस फाइंड करना है और नंबर ऑफ टर्म फाइंड करना है। तो therefore number of term N is equal to six and common difference D is equal to fifty four upon five. तो ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा स्टूडेंट। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आप लोगों को समझा पाया होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को तो लाइक करेंगे करेंगे, चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। इसी प्रकार के वीडियोज हम लेके मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।